दोस्तों आज की इस भागदोड और इतनी ब्यस्त जिंदगी में लगभग हर इंसान उलज कर रह गया है उसे ना ही किसी अपनों के साथ बैठने का समय है और ना ही बात करने का इसलिए हर रिस्ता और प्यार बस सिर्फ और सिर्फ नाम मात कर रह गया है इसलिए आज हम आपके लिए कुछ ऐसी रोमांटिक जगहों के बारे में बताने वाले हैं जहां पर जाने के बाद हर इंसान अपने सारे दुख तकलीप को भूल कर एक दूसरे में खो जाएगा इन जगहों पर आने के बाद यदि आप अपने पार्टनर से कितना भी नाराज क्यों न हो आप दोनों एक दूसरे से ज़्यादा देर तक अलग नहीं रह पाएंगे तो दोस्तों ज़्यादा देर न करते हुए आईए वीडियो को स्टार्ट करते हैं लेकिन इससे पहले यदि आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो आप हमारे इस चैनल को सस्क्राइब कर लिजिए ताकि हमारी आने वाली हर नए वीडियो आपको मिल सके तो सबसे पहले नम्मर पहे चंपाई मिजोरों मेरी नजर में यदि देखा जाए तो दो कपल्स को यहां एक या दो बार तो जरूर ही घूम कर आना चाहिए क्योंकि यहां की हवाओ में जो ताजगी है दो कपल्स यदि यहां घूमने के लिए आते हैं तो उनकी सांसों में समा जाती है दो प्यार करने वाले यदि यहां एक बार आते हैं तो यहां की ताजी हवा उनको बार बार बुलाती है यहां की हर्याली परवत पहाड जील काफी ज्यादा सुन्दर और मनमोहक है यदि आपको जब भी मौका मिले तो आप चमपाई मिल्योरम जरूर घुम कराएं दूसरी नमर पहें सिमला यदि बात की जाए सिमला की तो सिमला उत्तर भारत में इस्थित एक काफी सुन्दर एवं रोमांटिक इस्थानों में से एक है यहाँ पढ़ने वाली ठंड चारो तरफ फैले सफेद बर्प की चादर काफी ज़्यादा दिल को छू लेने वाले होते हैं आप यहाँ की सफेद बर्प की चादरों पर अपने पूरे परिवार के साथ या किसी अपने पार्टनर के साथ आ सकते हैं परन्तु यहां कि सफेज बर्प की चादर का यदि आप लुप्त उठाना चाहते हैं तो आपको गर्म कपड़े और काफी ज्यादा एनरजी देने वाली वस्तों की आवसकता पड़ेगी क्योंकि यदि आप इन सब के बीना घुमने आते हैं तो आप यहां पर ज्यादा आनन नहीं ले सकते यदि आप सिमला आते हैं तो यहां पर कुफरी, माल रोड, जाखो, हेल, कालका और कुलू इन सभी आकर्सक जगों की सेर जरूर करें